हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ज़्यादा क्रिस्पी कुरकुरी नाश्ते की रेसिपी, जिसे आप चाय के साथ बना खा लो, टोमेटो सॉस के साथ बना लो, बच्चों को सर्व कर दो या बड़ों को सर्व कर दो, सभी का मनपसंद होने वाला है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम नाप करके आधा कप बेसन लेंगे और उसी कप से नाप करके आधा कप हमने सूजी लिया हुआ है। दोनों चीज़ों की मैनेजमेंट ध्यान रखिएगा। अगर आप अलग अलग बना रहे हैं तो चाहे तो सूजी या बेसन से भी बस बना सकते हैं इस रेसिपी को। किस तरह से बनाना है उस तरह के और भी नाश्ते मैंने अपने चैनल पर डाले हुए हैं। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसी मज़ेदार और आसान सी रेसिपी मैं आप सभी के साथ शेयर करती रहती हूँ। अब इसी के साथ हम इसमें फ्लेवर के लिए थोड़े से स्पाइसेस और कुछ और चीज़ें मसाले डाल देते हैं। इसके लिए यहाँ पर मैंने एक चम्मच ज़ीरा को हाथों से मसल करके डाला हुआ है, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स डाला हुआ है। बच्चों के लिए डालना है तो चिली फ्लेक्स स्किप कीजिएगा या फिर एक बस हरी मिर्च डाल लीजिएगा। गरम मसाला मैंने यूज़ किया हुआ है इसमें आधी चम्मच और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। सभी चीज़ों को डालने के बाद अब यहाँ आप चाहें तो अपने हिसाब से मसाले और ऐड कर सकते हैं। आलू, टमाटर, प्याज, उबले हुए आलू इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें। बट पूरी तरीके से सिंपल और आसान बनाना चाहते हैं तो मेरे तरीके से बनाइए, आपको बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी रिजल्ट मिलेगा। अब यहाँ पर क्या करेंगे हम, आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी डालेंगे इसमें और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। पूरा एक कप पानी मत डाल दीजिएगा वरना ये बहुत गीला हो जाएगा। बस यहाँ पर आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी डालेंगे और इस तरह से इसका पेस्ट बना लेंगे। अब हमें क्या करना है, इस पेस्ट को हमें ढक करके रख देना है रेस्ट पर ताकि ये अच्छे से रेस्ट हो ले। अभी मैं आपको दिखा दूँ, आधे कप से थोड़ा सा कम इसमें पानी बचा हुआ है। अब हमें इसे ढक करके 10 मिनट का रेस्ट देना है। 10 मिनट अच्छे से रेस्ट जब हो जाएगा ये तो सूजी जो है वो अच्छे से पानी को पी लेगी और इस तरह से एकदम गाढ़ा सा इसका बैटर बन जाएगा। देख सकते हो आप लोग कि पहले जो ये थोड़ा सा गीला गीला था तो अभी ये काफ़ी सूखा सूखा सा हो गया है। अब हमें क्या करना है, इस वाले पानी को ले लेंगे और उसे पूरा भर के एक कप पानी हम इसमें डालेंगे। यहाँ देखिएगा आधा कप मैंने पानी डाला था, बट मैंने बाद में ना पूरा एक कप भर करके इसमें पानी डाल दिया हुआ है। एक कप पानी को अच्छे से उबाल आने दीजिएगा।
बैटर को डालने के बाद तुरंत ही इसे चलाना स्टार्ट कर दीजिएगा।
उसके बाद से हम क्या करेंगे, जो हमने मिक्सचर यहाँ पे तैयार करके रखा हुआ था वो मिक्सचर इसमें ऐड करेंगे और सारे मिक्सचर को धीरे धीरे करके और इसी में हम डाल देंगे।
इसे कढ़ाई में बहुत देर छोड़िएगा बंद, वरना ये तुरंत ही कढ़ाई की तली को पकड़ लेती है और जल जाती है। तो यहाँ पर ध्यान रखिए गैस की फ्लेम को मीडियम रखिएगा, अच्छे से चलाते रहिएगा। और जब इस तरह से सभी चीज़ें एक जगह इकट्ठा होने लगेंगी तो समझ जाइएगा कि आपका डो अच्छे से तैयार हो गया है आप पक करके। अब हम क्या करेंगे, इसे ढक देंगे और ढक करके गैस की फ्लेम को बंद करके और ढक करके इसे पाँच मिनट के लिए इसी स्टेज पे रेस्ट के लिए छोड़ देंगे ताकि सूजी जो है वो अच्छे से पक जाए, बिल्कुल भी कच्ची ना रहे। यहाँ पर अब हमें ढक देना है और ढक करके चलिए छोड़ देते हैं इसे दस मिनट से पाँच मिनट के लिए, ठीक है ना। और उसके बाद से जब तक ये रेस्ट कर रहा है तब तक हमें क्या करना है, एक थाली ले लेंगे, थाली पर ऑयल लगा देंगे। क्यों लगा रहे हैं वो भी मैं आपको आगे बता दूंगी। जब थाली पे हम ऑयल लगाया हुआ है हमने तो जो हमारा बैटर है वो रेस्ट कर रहा था, जब रेस्ट कर लेगा दस मिनट के बाद तो हम उस बैटर को इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब थाली में तेल लगाने से क्या होगा कि ये बैटर जो है थाली में चिपकेगा नहीं, जिसकी वजह से हम इसमें जब सेट कर लेंगे तो डीमोल्ड करने में आसानी होगी, आसानी से ये थाली को छोड़ देगा, थाली में चिपकेगा नहीं।
अब हम क्या करेंगे, थाली में एक किनारे अच्छे से इसे जितनी दूर तक ये फैले एक मीडियम थिकनेस के साथ, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं। देख सकते हो आप लोग, लगभग आधे इंच के आसपास मैंने इसकी ऊंचाई रखी हुई है और अच्छे से हाथों से फैला दिया हुआ है। अच्छे से इसे ठंडा हो जाने दीजिएगा और जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो एक चाकू में थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे जिससे कि ये बिल्कुल भी चिपके ना, और इस तरह से इसे अपने मनपसंद शेप में कट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर इसे शेप में कट कर रही हूँ। पहले तो लंबे लंबे सेप्स में कट करते हुए मैं इसे ट्रायंगल का शेप दे रही हूँ, बड़े बड़े पीसेस का। आप अपने मनपसंद में चौकोर शेप, ट्रायंगल जैसा भी आप चाहें अपने मनपसंद का शेप में आप कट कर सकते हैं। बिल्कुल यहाँ पर ध्यान देने वाली बात जो है वो ये है कि इसे बिल्कुल अच्छे से ठंडा होने दीजिएगा। अगर ये ठंडा नहीं रहेगा तो चाकू में बहुत ज़्यादा लगेगा और टूटने लगेगा और ये अच्छे से फ्राई भी नहीं होगा।
थाली से अलग हो जा रहा है। अगर आप चाहें तो इसी स्टेज पे इसे ऐसे ही खा सकते हैं बिना फ्राई किए हुए, या फिर आप चाहें तो इसे तवे पर बस एक चम्मच
तो इस तरह से मैंने यहाँ पर सभी पीसेस को कट कर लिया और आप देख रहे हो कितनी आसानी से सारी तेल लगा करके दोनों तरफ से सेक लीजिए और क्रिस्पी गोल्डन कर लीजिए, उस तरह से भी ये काफ़ी टेस्टी लगेंगे। तो मैं इन्हें थोड़ा सा लुक चेंज कर रही हूँ इनका, तो मैं इन्हें पीसेस में कट करके इन्हें ट्रायंगल का थोड़ा शेप दे रही हूँ। मनपसंद का शेप बना लीजिएगा या फिर इसी तरह से बनाइए, मुझे तो काफ़ी अच्छा लग रहा था।
आप
और ये अच्छे से ट्रायंगल शेप में होने की वजह से सभी पीसेस अच्छे से सिक जाते हैं और काफ़ी कुरकुरे हो जाते हैं। चलिए इसी तरह से मैंने सभी पीसेस को कट करके फ़िलहाल साइड में रख देती हूँ। अब चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। इसके लिए हम कढ़ाई में तेल ले लेंगे। अब यहाँ पर आप डीप फ्राई कीजिए, सेलो फ्राई कीजिए, आपकी इच्छा कैसे भी बनाएंगे, ये बिल्कुल कुरकुरे क्रिस्पी बनेंगे। तवे पर भी अगर एक चम्मच डाल करके सेकेंगे तो भी ये अच्छे से बिल्कुल कुरकुरे हो जाते हैं। अभी मैं इन्हें फ्राई कर रही हूँ फ़िलहाल में, तो अच्छे से तेल में इन्हें गर्म हो जाने दीजिएगा मीडियम फ्लेम पर। जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, एक एक पीसेस को करके डालते जाएंगे और अच्छे से इन्हें नीचे से सेकने देंगे। बहुत ज़्यादा देर तक मत छोड़िएगा, ये अच्छे से थोड़ी ही देर में नीचे से कुरकुरे हो जाते हैं। हमारा गैस का फ्लेम मीडियम रहता है, तेल बिल्कुल
अच्छे से गर्म होती है और ये बिल्कुल अच्छे से सिक जाते हैं, बिल्कुल भी कच्चे नहीं रहेंगे क्योंकि ऑलरेडी हमने पहले ही इन्हें पका दिया हुआ है।
अब हमें इन्हें उलट पुलट करते हुए बस दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन कलर आने तक सेक लेना है। जैसे ही इनका गोल्डन कलर आ जाएगा, देख रहे हो आप लोग, बहुत ज़्यादा सुनहरा करने के चक्कर में मत पड़िएगा क्योंकि इनमें हल्दी डाली हुई हमने, बहुत ज़्यादा सुनहरा करने के चक्कर में ये जल जाएंगे। जैसे ही हल्का हल्का गोल्डन कलर आएगा इन्हें निकाल लीजिएगा। ये ऊपर से बिल्कुल क्रिस्पी हो जाएंगे, एकदम करारे रहते हैं। ठंडा होने के बाद भी ये बिल्कुल कुरकुरा बना रहता है और गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व कीजिए या टोमेटो सॉस के साथ, आपको बहुत पसंद आएगा। एकदम कुरकुरी और क्रिस्पी सी रेसिपी है, बनाने में बहुत ज़्यादा आसान है। आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हाँ, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।
यहाँ पर मैं एक चीज़ आप सभी को बता दूँ कि आप चाहें तो इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं।
जब हमने इसे स्टीम करके ठंडा होने के लिए रख दिया था तो पीसेस को कट करने के बाद आप इसे एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रख दीजिए, एक से दो दिन तक स्टोर कर लीजिए। और जब भी आपका खाने का मन हो निकालिए फ्रिज से, बस फ्राई कीजिए या सैलो फ्राई कीजिए और खा लीजिए। अपने गेस्ट को सर्व करेंगे तो वो भी पूछेंगे कि इसे कैसे बनाया, मार्केट से लाया है क्या।
तो चलिए फ्रेंड्स, अब मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ।
साथ तब तक के लिए bye bye and take care.